दोस्तों, आपने ऐसा कई बार देखा है कि BJP ke नेता जिस मंच को शेयर करते हैं, जिस मंच पे वो चढ़ते हैं भाषण देने के लिए, वहां पे वो गिर जाते हैं। ऐसा करते हुए BJP के कई नेता आपको दिखाई दिए हैं। खुद amit shah स्टेज के ऊपर गिरे हैं, नरेंद्र modi भी एक बार गिरते हुए दिखाई दिए, BJP के ऐसे बहुत सारे नेता गिरते हुए दिखाई दिए। लेकिन इस बार जो BJP के मंत्रिमंडल में बहुत सारे लोग जो है वो स्टेज के ऊपर गिर गए, या फिर यूं कह लीजिए कि पूरा स्टेज ही गिर गया और इसमें कई नेताओं को चोट भी लगा है। ये जो वीडियो आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये वीडियो Rajasthan के कोटा का है, जहां पर राज्य मंत्री हरिलाल नागर के स्वागत के दौरान पूरा का पूरा मंच भरभरा कर गिर गया। बताया जा रहा है कि राज्य मंत्री के साथ साथ BJP नेताओं को भी बहुत गहरी चोट आई है। ये आप देख सकते हैं इस वीडियो को, मैं आपको पूरा वीडियो दिखाता हूं, आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस पे आगे चर्चा करते हैं। तो वीडियो देख लिया आपने, ये वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत वायरल है। news 24 ने इस वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा है, Rajasthan कोटा में राज्य मंत्री हरिलाल नागर के स्वागत के दौरान मंच भरभरा कर गिर गया, राज्य मंत्री के साथ कई भाजपा नेताओं को लगी चोट। ये खबर जो है वो सामने आती है, ये वीडियो बहुत वायरल होता है सोशल मीडिया पे। उसके बाद बहुत सारे ऐसे वीडियो भी सोशल मीडिया पे वायरल होने लगे जो पुराना था, जिसमें amit shah मंच के ऊपर गिरते हुए दिखाई दिए, नरेंद्र modi जो कि एक सीढ़ी पे चढ़ रहे थे वो वीडियो भी सामने आने लगा जिसमें वो भी गिरते हुए दिखाई दिए। एक और वीडियो जो आप देख सकते हैं जिसमें कई नेता आपको गिरते हुए दिखाई दिए, लेकिन ये वीडियो जब सामने आए तो बताया ये जा रहा है कि कई सारे लोग जो है, जो BJP के मंत्रिमंडल के लोग थे और बहुत सारे BJP के नेता और राज्य मंत्री के साथ साथ लोग जो गिरे तो उसमें उनको चोट भी आई है। एक यूजर है जो इस वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि जिसने स्टेज बनाया है उसकी खैर नहीं है, BJP के नेता, BJP की सरकार अब उसके ऊपर राजद्रोह का मुकदमा लगा देगी। ये इस तरीके से ये वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल होता है। जब ये वीडियो सामने आया तो इसको लेकर बहुत सारे वीडियो भी सामने आए जो मैंने आपको दिखाया। लेकिन आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, जिस तरीके से ये वीडियो आपको देखने को मिला है? जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।